चलती ट्रेन से दो साल की बच्ची के गायब होने का मामला सामने आया है। खबर के मुताबिक हावड़ा से दिल्ली जा रही पूर्वा एक्सप्रेस ट्रेन से दो साल की बच्ची लापता हो गई। पीड़ित परिवार हावड़ा से दिल्ली जाने वाली ट्रेन पूर्वा एक्सप्रेस पर सवार था। बच्ची के पिता ने बताया कि कानपुर के आसपास उनकी आंख लग गई और नींद से जागने पर उनकी दो साल की मासूम बेटी अपनी सीट पर नहीं थी। काफी ढूंढने के बाद भी जब बच्ची नहीं मिली तो उन्होंने अलीगढ़ में जीआरपी से इसकी शिकायत की। बच्ची के परिजनों ने अलीगढ़ रेलवे स्टेशन पर उतरकर जीआरपी से इस बात की शिकायत की। परिवार ने बच्ची के किडनैपिंग की आशंका जताई है। जीआरपी ने मामला दर्ज किया है, जांच चल रही है।